आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हमारा प्रश्न है, किसी आवर्त के अनुदिश परमाणु त्रिज्या किस प्रकार परिवर्तित होती है? ठीक है, चलिए देखते हैं। तो आपको पता है जब आवर्त में आप बाएँ से दाएँ जाते हो, ठीक है, तब जो हमारा परमाणु त्रिज्या होती है, ठीक है, परमाणु त्रिज्या वो क्या होती है, वो घटने लगती है। ऐसा क्यों होता है, चलिए देखते हैं। देखिए जैसे यहाँ हमने परमाणु बनाया, ठीक, एक और परमाणु परमाणु बनाया, ठीक है, यहाँ पर हमने इसको मान लिया नाभिक, यहाँ भी नहीं नाभिक, इसलिए पॉजिटिव आवेश लगा दे रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, हमें पता है कि आवर्त में जो होता है, आवर्त संख्या जो होती है, ठीक है, वो क्या होती है, कोषों की संख्या। आवर्त अगर हमें निकालना होता तो कोषों की संख्या जो होती है वही आवर्त संख्या होती है, इतनी बात ध्यान में रखना है। तो बाएँ से दाएँ जाते वक्त कोषों की संख्या नहीं बढ़ती है एक ही आवर्त में, ठीक है, कोषों की संख्या उतनी रहती। मान लो यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन है, यहाँ मान लिया एक, दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर भी दो इलेक्ट्रॉन और यहाँ पर भी दो इलेक्ट्रॉन, ये हम एक आवर्त की बात कर रहे हैं। और यहाँ पर कुल कितने इलेक्ट्रॉन, मान लो एक इलेक्ट्रॉन, और यहाँ पर फिर दो इलेक्ट्रॉन, और यहाँ पर फिर एक, दो, तीन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। देखिए फिर यहाँ पर क्या है, कोषों की संख्या समान है। अगर कोषों के ऊपर से नीचे जाते वक्त क्या होता था, ऊपर से नीचे जाते वक्त जो परमाणु आकार होता है वो बढ़ता है, ठीक है, आकार जो होता है परमाणु का वो बढ़ने लगता है, त्रिज्या क्योंकि बढ़ती है, ठीक है, जब आकार बढ़ता है इसका कारण क्या है, कोषों की संख्या बढ़ती है, ठीक है, कोषों की संख्या बढ़ती है, ठीक। और जब कोषों की संख्या बढ़ने लगेगी तब क्या होगा, जब कोषों की संख्या बढ़ेगी तो त्रिज्या बढ़ेगी, आकार बढ़ने लगेगा। लेकिन यहाँ कोषों की संख्या आवर्त में नहीं बढ़ती है, खाली इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं, ठीक है। और यहाँ पर नाभिक आवेश क्या हो रहा है, जब इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं तो यहाँ पर प्रोटॉन भी बढ़ रहा है, नाभिक का आवेश भी बढ़ रहा है, नाभिक का जो धनावेश है वो बढ़ रहा है। तो इनके बीच का क्या होता है, इनके बीच का जो आकर्षण होता है नाभिक के और बाहरी कोष का, ठीक है, वो आकर्षण क्या होने लगता है, बढ़ने लगता है। यहाँ जितना आकर्षण है, सबसे ज्यादा आकर्षण किसमें होगा, इसमें, क्योंकि इसमें तीन इलेक्ट्रॉन आ गए, ठीक है, इसका नाभिक आवेश ज्यादा, ठीक है, इसमें थोड़ा कम हो जाएगा, इसमें और कम हो जाएगा, ठीक है। यानी कि जब इधर से इधर आओगे, दाएँ से बाएँ, तब क्या होगा, परमाणु त्रिज्या बढ़ेगी। लेकिन जब बाएँ से दाएँ जाओगे तो परमाणु त्रिज्या क्या होगी, घटने लगेगी, ठीक है, क्योंकि बाहरी कोष के इलेक्ट्रॉन और नाभिक के धन आवेश के बीच का आकर्षण बढ़ने लगता है, ठीक है। यहाँ हम लिख दे रहे हैं नाभिक का, यहाँ हमने नाभिक कोष अभी बोल दिया था, सॉरी, नाभिक का धन आवेश ठीक है, और बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन, कोश के इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती है, ठीक है, यानी कि नाभिक नाभिक और धनावेश, नाभिक का धनावेश और बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन का आकर, ठीक है, आकर्षण बल बढ़ने के कारण, ठीक, आकर्षण बल बढ़ने के कारण परमाणु त्रिज्या बढ़ती है, सॉरी परमाणु त्रिज्या घटती है, आवर्त में घटती है। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।